हेलो साथियों, नमस्कार। आप सभी का स्वागत है हमारे YouTube channel Akash inspires India पर। आज से हम लोग नई सीरीज चालू करने चल रहे हैं वीकली करंट अफेयर्स का, जो आपको सप्ताह में एक बार मिलेगा, वो भी पूरे सप्ताह के इम्पॉर्टेंट क्वेश्चंस का, जो कि आपके आने वाले Oneday Exams के लिए बेहद ही उपयोगी साबित होगा। तो आप सभी से रिक्वेस्ट है कि चैनल को सब्सक्राइब करिए और अपने दोस्तों से शेयर करिए जिसको इन करंट अफेयर्स की ज़रूरत है, इन टॉपिक को पढ़ने की ज़रूरत है, जो आने वाले एग्ज़ाम की तैयारी कर रहे हैं। तो बिना देर किए हुए चालू करते हैं अपना सेशन। आइए आगे चलते हैं। वीकली करंट अफेयर्स 13 मार्च से 19 मार्च 2023 तक के करंट अफेयर्स इसमें दिए गए हैं, जो कि इम्पोर्टेंट है, जो कि आने वाले एग्जाम में आपको मिल सकते हैं। Current affairs by Akash sir, YouTube channel का नाम है हमारे Akash Inspires India. तो आइए शुरू करते हैं। आज का पहला क्वेश्चन है, रेलवे और दूरसंचार मंत्री अश्विनी वैष्णव के अनुसार भारत में पहली बुलेट ट्रेन किस वर्ष चलेगी? जैसा कि आप सभी को पता है, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी ने बुलेट ट्रेन चलाने का वादा किया था, जो कि अब अश्विनी वैष्णव के इस बयान से लग रहा है कि बुलेट ट्रेन चल जाएगी। इसमें आपका सही आंसर है 2026। पहला ऑप्शन सही है, इसमें 2026 तक बुलेट ट्रेन चलेगी। हमारा अगला क्वेश्चन है, स्विस वायु गुणवत्ता प्रौद्योगिकी कंपनी आईक्यू एयर द्वारा प्रकाशित वार्षिक विश्व गुणवत्ता रिपोर्ट में भारत की रैंकिंग क्या है? हाल ही में आईक्यू एयर द्वारा प्रकाशित वार्षिक विश्व वायु गुणवत्ता रिपोर्ट में भारत की रैंकिंग है आठवीं। कौन सी है? आठवीं, एट्थ। 2023 में भारत आठवें नंबर पे है। पिछले साल 2022 में भारत पाँचवें नंबर पे था। 2022 में किसमें था? पाँचवें नंबर। कभी कभी क्वेश्चन पूछ लिया जाता है 2022 में भारत की रैंकिंग क्या थी। अगले पॉइंट पर चलते हैं। सेंट्रल बैंकिंग द्वारा 2023 के लिए गवर्नर ऑफ द ईयर पुरस्कार किसे दिया गया? गवर्नर ऑफ द ईयर पुरस्कार हर साल दिया जाता है। इस बार गवर्नर ऑफ द ईयर पुरस्कार दिया गया है शक्तिकांत दास को। आरबीआई द्वारा, सेंट्रल बैंकिंग द्वारा ये दिया जाता है। 2023 का पुरस्कार दिया गया है शक्तिकांत दास को। आइए जानते हैं आरबीआई के बारे में अन्य फैक्ट्स। आरबीआई की स्थापना 1 अप्रैल 1935 को हुई थी, जो हिल्टन यंग नामक आयोग की सिफारिश पर आरबीआई की स्थापना की गई थी। आज़ाद भारत के पहले गवर्नर थे सी डी देशमुख और आरबीआई का राष्ट्रीयकरण उन्नीस सौ उनचास में हुआ था। ये सब फैक्ट्स बहुत ही इंपॉर्टेंट हैं, आने वाले एग्जाम से पूछे जा सकते हैं, इसलिए आप सभी इसे लिख लीजिए कहीं पर और याद कर लीजिए। अगला पॉइंट है हमारा, किस देश को मैसेंजर आरएनए वैक्सीन उत्पादन के लिए अफ्रीका महाद्वीप की पहली इकाई प्राप्त हुई है? तो ये इकाई प्राप्त हुई है रवांडा को।
ये अफ्रीकन देश है, इसमें सही है रवांडा। तो आइए जानते हैं रवांडा के बारे में कुछ अन्य तथ्य। रवांडा की राजधानी है किगाली और हाल ही में किगाली समझौता हुआ था यूके के असाइलम बिल से संबंधित, इसे आप लोग देख लीजिएगा क्योंकि आने वाले एग्जाम में पूछे जा सकते हैं। अगला क्वेश्चन है, सी चेंजेस क्लाइमेट कैंपेन के भारत के राजदूत के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? तो श्रेया घोड़ावत को भारत के राजदूत के रूप में नियुक्त किया गया है सी चेंजेस क्लाइमेट के संदर्भ में। हमारा अगला क्वेश्चन है, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने हाल ही में हुबली धारवाड़ में दुनिया के सबसे लंबे रेलवे प्लेटफॉर्म का उद्घाटन किया, यह किस राज्य में स्थित है? तो यह कर्नाटक में स्थित है। इसके पहले हमारा सबसे लंबा प्लेटफॉर्म गोरखपुर था, अब ये दूसरे नंबर पर चला गया है। अब ये रिकॉर्ड टूटकर कर्नाटक के पास में चला गया है। इसके पहले गोरखपुर तेरह सौ छियासठ मीटर सबसे लंबा प्लेटफॉर्म हुआ करता था। कर्नाटक में यह प्लेटफॉर्म 1507 मीटर लंबा है। तो इसी समय आप लोग जान लीजिए सबसे बड़ा प्लेटफॉर्म हावड़ा जंक्शन, जिसपे तेईस प्लेटफॉर्म है। सबसे लंबा तो कर्नाटक में हो गया जो कि हुबली धारवाड़ में है, यह सबसे लंबा प्लेटफॉर्म हो गया 1507 मीटर का। लेकिन सबसे बड़ा प्लेटफॉर्म जिसपे सबसे ज़्यादा प्लेटफॉर्म की संख्या है तो वो है हावड़ा जंक्शन, जिसपे तेईस प्लेटफॉर्म है हमारे। अब गोरखपुर दूसरे नंबर पे चला गया तेरह सौ छियासठ मीटर।
तो आइए चलते हैं अपने अगले क्वेश्चन पर। उन्नीसवीं बिम्स्टेक मंत्री स्तरीय बैठक की अध्यक्षता कौन सा देश कर रहा है? यहाँ थोड़ा मिसप्रिंट हो गया है, दीपक गलत है। उन्नीसवीं बिम्स्टेक मंत्री स्तरीय बैठक की अध्यक्षता कौन सा देश कर रहा है? तो इसकी अध्यक्षता कर रहा है थाईलैंड। पहला ऑप्शन यहाँ सही है। बिम्स्टेक के बारे में आइए थोड़ा बहुत जान लेते हैं। बिम्स्टेक का पूरा नाम है Bay of Bay of Bengal Initiative for Multi Sectoral Technique and Economic Cooperation. BIMSTEC का पूरा नाम यही है, इसे आप लिख लीजिए अपने कॉपी पे। बिम्स्टेक में वर्तमान सात देश शामिल हैं। बिम्स्टेक की स्थापना उन्नीस सौ सत्तानवे में हुई थी। इसका मुख्यालय ढाका बांग्लादेश में है। ढाका बांग्लादेश की राजधानी है। तो आइए आगे चलते हैं। निम्नलिखित में किस शहर में भिखारी मुक्त निम्नलिखित में से किस शहर में भिखारी मुक्त शहर नामक एक नई पहल की शुरुआत हुई है? भिखारी मुक्त शहर, ऐसा नहीं भिखारी वहाँ नहीं है, लेकिन उस शहर को भिखारी मुक्त शहर करने की कवायद शुरू कर दी गई है। तो ऐसा हुआ है हमारे नागपुर में।
वे भिखारियों को पकड़कर उनको आश्रय स्थल दिया जाएगा, उन्हें रहने के लिए जगह दी जाएगी, तो वहाँ किया जाएगा। इसलिए उसे भिखारी मुक्त शहर नामक इकाई, शहर नामक नई पहल की शुरुआत की गई है। ऐसा हुआ है नागपुर में, इसे आप याद रखिएगा, एग्जाम में आ सकता है। तो हमारा अगला क्वेश्चन है, केंद्रीय सड़क परिवहन मंत्री नितिन गडकरी ने किस शहर में पहली मेथनॉल से चलने वाली बस का अनावरण किया है? मेथनॉल से चलने वाली बस का अनावरण बंगलुरु में किया गया है। कहाँ किया गया है? बंगलुरु में। तो आइए जान लेते हैं मेथनॉल क्या है, एथेनॉल क्या है, इसमें क्या अंतर है। तो C H three O H, C H three O H methanol है, जहाँ एक कार्बन होता है वहाँ मेथेन होता है। C two H five O H, C two H five O H, यहाँ दो कार्बन है इसलिए यहाँ एथेनॉल होगा। एक कार्बन और दो कार्बन का अंतर होता है। मेथेनॉल से चलने वाली बस का अनावरण नितिन गडकरी जी ने नागपुर में किया है, वो बंगलुरु में किया है। और नागपुर में एथेनॉल से चलने वाली पहली बस चलाई गई थी, जो कि एथेनॉल से चलती थी। मेथेनॉल के लिए पहली बस बंगलुरु में चलाई जा रही है और एथेनॉल से पहली बस नागपुर में चलाई गई थी, दोनों याद रखिएगा। तो आइए आगे चलते हैं। ऑस्कर अवार्ड 2023 में किस फिल्म को सर्वश्रेष्ठ ओरिजिनल गीत का पुरस्कार दिया गया है? ये तो आप सभी जान ही गए होंगे, इस समय यूट्यूब, फेसबुक, इंस्टाग्राम हर जगह मीम्स बनाए जा रहे हैं इस पर। नाटू नाटू सॉन्ग को, नाटू नाटू सॉन्ग को ऑस्कर अवार्ड दिया गया है, जो कि ओरिजिनल गीत का पुरस्कार दिया गया है। आर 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 मूवी का सॉन्ग है, इसी को मिला है। इसी के साथ एक शॉर्ट फिल्म एलिफेंट विस्परर्स को भी ऑस्कर अवार्ड दिया गया है। इसमें कार्तिकी गोंजाल्विस, गुनीत मोंगा, कार्तिकी गोंजाल्विस, गुनीत मोंगा को भी ऑस्कर अवार्ड दिया गया है। भारत का पहला ऑस्कर गांधी फिल्म में भानु अथैया को कॉस्ट्यूम डिजाइन के लिए दिया गया था। भारत में पहला ऑस्कर कब आया था? गांधी फिल्म आई थी, जो कि यूट्यूब पे अवेलेबल है, आप सभी जाके देख सकते हैं, बहुत ही अच्छी मूवी है। भानु अथैया जो कि उसमें कॉस्ट्यूम डिजाइनर थी थे, उन्हीं को दिया गया था ऑस्कर अवार्ड। आइए अगले क्वेश्चन पे चलते हैं। इसरो द्वारा तैयार की गई लैंडस्लाइड एटलस रिपोर्ट के अनुसार उत्तराखंड के किस जिले में देश में भूस्खलन का अधिकतम जोखिम है? तो इसरो द्वारा तैयार की गई है एक लैंड लैंडस्लाइड एटलस, इसमें बताया गया है कि उत्तराखंड में रुद्रप्रयाग में सबसे ज़्यादा लैंडस्लाइड होते हैं। सबसे ज़्यादा लैंडस्लाइड कहाँ होता है? रुद्रप्रयाग में, इसे याद रखिएगा। आइए आगे चलते हैं। भारतीय नौसेना ने 11 मार्च 2023 को अरब सागर में किस देश के साथ समुद्री साझेदारी अभ्यास एमपीएक्स में भाग लिया? तो भारतीय नौसेना ने फ्रांस के साथ एमपीएक्स समुद्री अभ्यास में भाग लिया। कहाँ पे? ये भारत प्रायद्वीपीय भारत है, यहाँ अरब सागर है, यहीं पर भारत और फ्रांस के बीच एमपीएक्स नौसेना अभ्यास चलाया गया है। यह भारत और फ्रांस के बीच पहला अभ्यास था, ये ध्यान रखिएगा, पहला था, इसलिए एग्जाम में आने के चांसेस ज़्यादा हैं, इसे याद रखिएगा। भारत और फ्रांस के बीच में किया गया। कुछ अन्य फैक्ट्स भी जान लेते हैं भारत और फ्रांस के बारे में।
यह अभ्यास पहली बार हुआ, इसलिए इम्पोर्टेंट है। गरुड़ और वरुण नामक सैन्य अभ्यास भारत और फ्रांस के मध्य होता आया है, इसे भी याद रखिएगा। गरुड़ और वरुण नामक सैन्य अभ्यास भारत और फ्रांस के बीच में होता है। अगला क्वेश्चन है, एशिया में सबसे बड़ा ट्यूलिप गार्डन किस शहर में उन्नीस मार्च को खोलने के लिए तैयार है? एशिया में सबसे बड़ा ट्यूलिप गार्डन जम्मू कश्मीर में, कश्मीर में यह गार्डन है ट्यूलिप गार्डन, एशिया का सबसे बड़ा है। यह ट्यूलिप गार्डन, ट्यूलिप एक पुष्प है, एक पौधा है जो कि बहुत ही सुंदर है। आप गूगल पे सर्च कर लीजिएगा, ट्यूलिप का पौधा बहुत ही सुंदर लगता है, देख लीजिएगा। एशिया का सबसे बड़ा कहाँ है? कश्मीर में। आइए आगे चलते हैं, इसके बारे में और कुछ फैक्ट जान लेते हैं। दुनिया का 80 परसेंट ट्यूलिप पुष्प नीदरलैंड में होता है। दुनिया का 80 परसेंट कहाँ होता है? नीदरलैंड में। और एशिया का सबसे बड़ा कहाँ है? डल झील के पास जम्मू कश्मीर में। आइए आगे चलते हैं। Bharat, America, Japan, France, Britain, Australia की नौसेनाओं के बीच कौन सा अभ्यास आयोजित किया गया? नेवी का अभ्यास है ला पेरोस, ला पेरोस नामक नौसे नेवी अभ्यास भारत, अमेरिका, फ्रांस, जापान और ब्रिटेन और ऑस्ट्रेलिया के बीच में अभ्यास किया गया। इसे याद कर लीजिएगा। आइए आगे चलते हैं। नई semi high speed Vande Bharat train संचालित करने वाली एशिया की पहली महिला लोको पायलट कौन बनी है? वंदे भारत चलाने वाली पहली महिला लोको पायलट हैं Surekha Yadav. Semi high speed train चलाने वाली एशिया की पहली है, न कि भारत की, पूरे एशिया की पहली लोको पायलट हैं सुरेखा यादव, महिला। इसे याद रखिएगा। तो आइए जानते हैं वंदे भारत के बारे में कुछ और फैक्ट्स। अगस्त 2023 तक 75 वंदे भारत ट्रेन चलाने का लक्ष्य भारत सरकार का है और पहली वंदे भारत ट्रेन वाराणसी से नई दिल्ली के बीच में चली थी, ये भी याद रखिएगा, जो कि ट्रेन 18 नाम से पहले चलाई गई थी, ट्रेन 18, अब उसका नाम बदलकर वंदे भारत कर दिया गया है। वाराणसी से और दिल्ली के बीच में ये पहली बार चली थी।
तो आइए चलते हैं हम अपने अगले क्वेश्चन पर। हाल ही में टेक महिंद्रा के एमडी और सीईओ कौन बने? हाल ही में टेक महिंद्रा के सीईओ बदले गए हैं, अब वो बन चुके हैं मोहित जोशी। कौन बन चुके हैं? मोहित जोशी, जो कि टेक महिंद्रा के एमडी और सीईओ बने हैं। पहला ऑप्शन सही है इसमें। आगे चलते हैं। केंद्र सरकार में सिद्धार्थ मोहंती को किस बीमा कंपनी का अंतरिम प्रमुख प्रमुख नियुक्त किया गया है? केंद्र सरकार द्वारा सिद्धार्थ मोहंती को एलआईसी का सिद्धार्थ मोहंती को एलआईसी का अंतरिम प्रमुख नियुक्त किया गया है। इसमें पहला ऑप्शन सही है, एलआईसी। अगले क्वेश्चन पे चलते हैं। केंद्र सरकार अगला है, पीएम मोदी 118 किलोमीटर लंबी बेंगलुरु मैसूर एक्सप्रेसवे का उद्घाटन किए, परियोजना की कुल लागत कितनी है? पीएम मोदी ने 118 किलोमीटर लंबी बेंगलुरु मैसूरू मैसूरू एक्सप्रेस वे का उद्घाटन किया, जिसमें 8,480 करोड़ रुपए की लागत लगी है। 8,480 करोड़ रुपए इसमें लगेंगे। हमारा अगला क्वेश्चन है, कौन सी सेना अभ्यास ट्रोपेक्स 23 का आयोजन कर रही है? इसका आयोजन नेवी द्वारा किया जा रहा है। नेवी, पहला ऑप्शन सही है।